हमारे साथ है पंजाब के finance minister harpal singh cheema. Sir, Delhi में बजट पेश हो रहा है, आप दिल्ली में आए हैं, देखने आए थे, समझने आए थे, क्योंकि आपके लिए भी बड़ा चैलेंज है, सामने पहला बजट पेश करने वाले हैं आप।
देखिए, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री manish sisodia जी ने मेरे को इनवाइट किया था, बुलाया था और मैं बजट में आया हूँ। बड़ा अच्छा लगा मेरे को। ये पहली बार हुआ है कि दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष जी ने रोजगार का बजट पेश किया है और बड़ा अच्छा बजट की, पेश किया है। मैं उनका धन्यवाद करता हूँ और दिल्ली के जितने युवा हैं, नौजवान हैं, उनको मैं मुबारकबाद देना चाहता हूं कि उनके लिए अब रोजगार के बहुत सारे अवसर पैदा हुए हैं, बहुत सारे मौके पैदा हुए हैं, उनको बहुत बहुत मुबारकबाद।
क्या सर ये एक तरह से वर्कशॉप भी था आप लोगों के लिए, क्योंकि आप पहला बजट आम आदमी पार्टी का पंजाब में पेश करने वाले हैं?
देखिए जी, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, उन्होंने मेरे को इनवाइट किया था। मैं पहली बार पंजाब में पहली बार आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है और मैं वित्त मंत्री बनाया गया मेरे को पंजाब में। माननीय arvind kejriwal जी ने, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान जी ने मेरे पे भरोसा किया है और मेरा, मेरा यहाँ आना ये नहीं कि मैं वर्कशॉप में आया हूँ, मैं बहुत कुछ सीखने के लिए आया हूँ। इनकी, इनसे सीखेंगे, इनसे भी, इनसे भी सीखेंगे और इनको भी दिल्ली, दिल्ली वाले मिनिस्टर साहबान को भी हम पंजाब में इनवाइट करेंगे।
जी सर, एक आखिरी सवाल ये है कि जब मुख्यमंत्री भगवंत मान दिल्ली आए, प्रधानमंत्री से मिले, उसके बाद से विपक्ष ये सवाल पूछ रहा है कि आप लोगों ने लगातार बड़े-बड़े चुनावी वादे किए और अब एक स्पेशल पैकेज मांग रहे हैं 1 लाख करोड़ रुपए का। तो
देखिए, देखिए, पंजाब के ऊपर साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए का कर्ज है। किन, किस, किन लोगों ने कर्ज चढ़ाया? इन बीजेपी वालों की सरकार थी ना पंजाब में। बीजेपी और अकाली दल की जो गठजोड़ की सरकार थी, अलायंस की सरकार थी पंजाब में, इन्होंने पंजाब को खूब बर्बाद किया, कांग्रेस ने खूब बर्बाद किया। जो कर्ज है, जो डेट है, इन्होंने चढ़ाया। बिल्कुल मान साहब ने जितना मांग की है बिल्कुल जायज मांग है, बिल्कुल सही है। हम उनकी जो है, प्रौढ़ता करते हैं, उनको सेकंड करते हैं, उन्होंने सही मांग की है।
बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे पंजाब के वित्त मंत्री। आज तक से एक्सक्लूसिव बातचीत में हरपाल सिंह चीमा ने कहा कि वो दिल्ली के बजट सेशन में इसलिए आए थे ताकि वो कई सारे चैप्टर्स यहां से सीख सके और आने वाले समय में पंजाब और दिल्ली एक दूसरे से सीख के कामकाज करेगा। और साथ ही भगवंत मान ने, पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने जो प्रधानमंत्री से स्पेशल पैकेज की मांग की है उसको भी जस्टिफाई कर रहे थे हरपाल सिंह चीमा ये कह के कि पुरानी जो सरकारें थी उसकी वजह से बड़ा कर्ज पंजाब की सरकार पे इस वक्त है और उससे निपटारा करने के लिए इस पैकेज की जरूरत है। वीडियो जर्नलिस्ट नासिर अजीज के साथ मैं अमित भारद्वाज, दिल्ली, आज तक।